मैंने आपको बताया, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज शाम पांच बजे बीजेपी के मुख्यालय जाएंगे। क्यों? वो बीजेपी की सदस्यता ग्रहण करेंगे। जी हां, आज से बीजेपी का देश भर में सदस्यता अभियान शुरू हुआ। अभी बीजेपी के कोई ग्यारह साढ़े ग्यारह करोड़ जो है वो कार्यकर्ता माने जाते हैं और इसको, इसको काफी अब बढ़ाने का लक्ष्य जो है वो अब पार्टी की तरफ से दिया गया है। शाम को पांच बजे जेपी नड्डा खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पार्टी का सदस्य बना करके इस अभियान की शुरुआत करेंगे और पार्टी के मुताबिक ये प्रक्रिया हर पांच से छह बरस के अंदर होती है। सोमवार से शुरू होने वाले इस सदस्यता अभियान में मौजूदा सदस्यों को फिर से सदस्यता लेनी होगी, इसलिए प्रधानमंत्री भी एक बार फिर से बीजेपी के मुख्यालय के एक्सटेंशन दफ्तर में जाएंगे और वहां पर पार्टी की membership जो है वो लेंगे, फिर उनका वहां पर संबोधन भी होगा। ये तो एक बात हुई। दूसरा इसका जो पहलू है, अल्पसंख्यक मोर्चा जो भारतीय जनता पार्टी का है वो भी अपनी तरफ से एक मेगा सदस्यता अभियान शुरू करने जा रहा है और उसका लक्ष्य आप जानते हैं कितना है? पचास लाख सदस्यों को अपने साथ जोड़ना। हमारे देश में मोटा मोटा अल्पसंख्यक जब कहा जाता है तो सीधा मुसलमान माना जाता है, तो पचास लाख तक मुसलमानों को भारतीय जनता पार्टी का मेंबर बनाने का लक्ष्य पार्टी ने उठाया। रागी जी बताएं,
आह, क्या कहें मैं मुझे ये सांस लेने के के पीछे कारण है कि भारतीय जनता पार्टी अभी भी शायद दीवा स्वप्न में जिंदा रहना चाहती है और जब आप दीवा स्वप्न में होते हैं तो उनको उनको लगता है, उनको लग रहा था कि 2024 के इलेक्शन में कम से कम महिलाएं ट्रिपल तलाक, हमने बहनों मुस्लिम बहनों के लिए बहुत बड़ा काम किया है, तो वो सब हमारे साथ आ जाएंगे।
बड़ी गहरी सांस लिया आपने।
उनको लग रहा था कि बहुत सारे लोगों को बत्तीस प्रतिशत से छत्तीस प्रतिशत के बीच में जो है वो उज्ज्वला योजना हो चाहे नल से जल योजना हो, ये सारे लोग हमारे बेनिफिशियरी रहे हैं और वो बहनें आ करके मिल करके आती थी और वो कहती थी कि हम भारतीय जनता पार्टी के साथ थे। सबको पता है कि वोट जिहाद एक नारा नहीं रहा, वोट जिहाद एक हकीकत 2024 के इलेक्शन में हुआ, जहां पर 100 प्रतिशत मुसलमानों का वोट था वहां पर इनको टका जीरो बटा शून्य, शून्य बटा शून्य इनको वोट मिला है। जहां पर कहीं पर कॉन्स्टिट्यूएंसी रही वहां पर तेरह वोट मिला है, दस वोट मिला है, आठ वोट मिला है। यही इनके उपलब्धि है। तो मुझे लगता है अभियान चलाइए, सबके साथ सबके विश्वास, लेकिन यदि आप, आप जो है जरूरत से ज्यादा भरोसा कर रहे हैं, मैं फिर ये बोल रहा हूं और बहुत खुल करके बोलना चाहता हूं, गांधी, गांधी जीवन भर संघर्ष करते रहे और कहा कि हम दोनों को रिप्रेजेंट करते हैं, लेकिन जैसे ही खिलाफत आंदोलन से गांधी विड्रॉ किए, अली ब्रदर्स ने कहा एक गिरा से गिरा मुसलमान भी गांधी से बेहतर इंसान है। ये स्थिति थी। गांधी फिर भी उनके लिए लड़ते रहे, लेकिन 1946 में जब कैबिनेट मिशन के बाद जब बात आई तो वो सारे मुसलमान जो 1940 में गांधी के साथ थे, सारे के सारे पाकिस्तान के पक्ष में आकर के खड़े हो गए। तो मुझे कम से कम कोई गलतफहमी नहीं है कि हमारा डीएनए एक होने के बावजूद भी वाकई हम डीएनए एक हैं। वो their theology is very good. इस देश को आज 10 साल बाद, 20 साल बाद हमको गजवाए हिंद में यह करना है और नरेंद्र मोदी जो है वो हिंदुत्व की पार्टी के पक्ष में है।
सर, सर वो तो बहुत दूर की बात हो। अभी तो मुझे ये बताइए, बीजेपी को पचास लाख मुसलमान मिल जाएंगे जोड़ने के लिए?
हो सकता है membership बना भी लें, मुझे मैं मुझे लेकिन वो membership वोट दे देंगे क्या भारतीय जनता पार्टी को?
पा, पार्टी का मेंबर बनने के बाद भी वोट मिलेगा कि नहीं मिलेगा?
वाकई वो वोट दे देंगे क्या? मुझे तो वहां पर शक होता है।
त्रिपाठी जी, त्रिपाठी जी कुछ कह रहे हैं।
देखिए, अगर ये आंकड़ा आ गया तो नरेंद्र मोदी के कार्यकाल का ये पहला घोटाला होगा।
<laughs>
इसको आप समझिए, अगर ये आंकड़ा आ गया तो ये नरेंद्र मोदी के कार्यकाल का पहला घोटाला होगा। और चार membership घोटाला।
membership घोटाला,
और चार जून के बाद लगातार मैं एक बात कहता रहा हूं, फिर से दोहरा दे रहा हूं, भारतीय जनता पार्टी हिंदुत्व की राजनीति को लेकर आगे बढ़ी, इसीलिए यहां पर है जहां दिख रहा है, बाकी सब उसके इर्द गिर्द है। आप उसमें अलग अलग पचास तरह की चीजें जोड़ सकते हैं, पचास तरह की चीजों पर बहस कर सकते हैं, लेकिन एक चीज पे बहस नहीं कर सकते, वो है हिंदुत्व की राजनीति। अब अगर आप हिंदू मुसलमान के चक्कर में पड़ेंगे, चाहे मुसलमान को गाली दें या बेवजह लपक के गले लगाने के चक्कर में पड़े, तो क्या भारतीय जनता पार्टी मुसलमानों को छोड़कर काम करे? कतई छोड़कर काम नहीं करे। लेकिन इस तरह के आउटरीच कार्यक्रम आप उनको समझाइए, आप उनको मनाइए, सदस्य उसके बीच में बन जाए तो बनने दीजिए। आप अलग से 50 लाख मुसलमानों को सदस्यता, क्या आपने कहा क्या कि फलाना जी को सदस्यता बना रहे? इसका मतलब यह है आपके मन में कहीं दिक्कत है। और मैं फिर से कह रहा हूं, ये संख्या अगर मिल गई तो फिर हम डिबेट करेंगे कि ये घोटाला कहां कहां हुआ।
मतलब इतने इतने मुसलमान बीजेपी का सदस्य कभी नहीं बन सकता।
सवाल ही नहीं उठता,
तो अल्पसंख्यक
देखिए, नहीं नहीं नहीं, एक
सवाल ही नहीं उठता।
मोर्चा क्या करेगा?
लाइन, सिर्फ एक लाइन, सिर्फ एक लाइन, सिर्फ एक लाइन,
अल्पसंख्यक मोर्चा करेगा क्या भाई?
हाँ, किस लिए फिर वो मोर्चा बंद कर दीजिए।
वो वो इसी इसी पर बात
नहीं नहीं नहीं, सिर्फ एक लाइन। मुसलमानों को क्या करना है उनको गलतफहमी नहीं है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी को जरूर गलतफहमी है कि मुसलमानों के
नहीं।
समीर जी बताएं, एक घोटाला इन्होंने बताया था मुझे, आप सबको ही बताया था, कहाँ का सर?
हाँ, मध्य प्रदेश का था वो।
हाँ, क्या बता दीजिए जरा दोबारा।
मतलब घोटाला मतलब क्या हुआ था, अटल बिहारी वाजपेयी अस्सी में भारतीय जनता पार्टी बनी, अटल बिहारी वाजपेयी ग्वालियर से आते थे, राजमाता सिंधिया ग्वालियर से थी, और मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी का पूरा खर्चा राजमाता सिंधिया उठाती थी सर। तो तय हुआ कि सदस्य बनाना है, तो राजमाता सिंधिया ने एक अपनी जीप दे दी पुरानी कि ये जीप लीजिए, पार्टी के लिए सदस्य भी बनाइए और कार्यक्रमों में इस्तेमाल कीजिए। तो वो जीप अब कार्यकर्ताओं के पास तो साइकिल भी नहीं थी, अब जीप मिल गई, तो वो जीप सदस्य बनाने के अलावा पूरे हिंदुस्तान में घूमती थी। तो उसका जब बिल आया तो चेक किया गया, तो अटल जी के पास गया खर्चों का हिसाब, तो अटल जी ने कहा कि भाई जितना पूरे कार्यालय का खर्चा महीने का नहीं होता उससे ज़्यादा तो जीप मेंटेनेंस का खर्चा का बिल आ गया है, ये बिल बंद करो जीप को चलाना। तो साहब फिर सदस्यता कैसे बनाओगे? तो उन्होंने कहा कि साइकिल पर सदस्य बनाओ आप। तो राजमाता से कहा गया कि आप साइकिल डोनेट करवा दीजिए आप।
अच्छा,
तो राजमाता ने पचास साइकिल खरीद के बीजेपी के कार्यकर्ताओं को दी कि साइकिल पे आप सदस्यता करोगे। अब उस समय मिस कॉल का सिस्टम था नहीं, उस समय पर्ची भरी जाती थी, हाथ से रजिस्टर, नाम पता एड्रेस लिखा जाता था।
कार्यकर्ता घूमे, उन्होंने बंडल इकट्ठे करते गए, इकट्ठे करते गए, बाद में उन्होंने भोपाल के कार्यालय में रखा। टांड के ऊपर एक जगह होती जहां रख देते सदस्य का, रख दिया। अब उसमें कोई कंप्यूटर भी नहीं था कि फीडबैक किया जाए। फिर भारतीय जनता पार्टी ने पत्रकार वार्ता ली, कुशाभाऊ ठाकरे थे उसके अंदर, भारतीय जनता पार्टी के दूसरे नेता थे, सबने कहा कि आप भारतीय जनता पार्टी के सबसे ज़्यादा मध्य प्रदेश के सदस्य बने और सबसे ज़्यादा चंदा भी मध्य प्रदेश से आया है। और उसके बाद मालूम पड़ा कि जब एंट्री निकालने के लिए वो गट्ठे निकाले तो मालूम पड़ा वो चूहे खा गए, ऊपर रखे थे तो सारे सदस्यता फॉर्म चूहे उतर गए। तो अर्जुन सिंह ने पत्रकार वार्ता ली कि भारतीय जनता पार्टी का सदस्यता घोटाला है, जो पैसा इसके अंदर आया था वो भाजपा के लोग खा गए, इसलिए सदस्य सदस्यता का नाम नहीं बता रहे। तो इस समय बड़ा मध्य प्रदेश में इस पर उधम हुआ था कि भाई किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी ने सदस्य बना और अर्जुन सिंह आरोप लगा रहे थे कि हुआ। देखिए, संगठन के हिसाब से भारतीय जनता पार्टी ने मध्य प्रदेश में जो सदस्यता अभियान चलाया था और जिस तरीके से बाद में कुशाभाऊ ठाकरे अध्यक्ष बने, उस संगठन को मध्य प्रदेश में मजबूत किया, वो एक अनोखी पहल थी। मुझे लग रहा है कि आज प्रधानमंत्री मोदी सदस्य बनेंगे तो मिस कॉल सदस्य बनने वाले हैं। कहा जा रहा है कि वो double eight double zero double zero two zero two four number पर मिस कॉल से, हाँ, पीएम मिस, मिस कॉल देके मेंबर बनेंगे।
अभी भी वैसे ही हो रहा है, मिस कॉल घुमाइए, सदस्य बन जाइए। ठीक सर, एक अच्छी इंटरेस्टिंग तस्वीर आई, जरा वो मैं आपको दिखा दूं, बात करते हैं हम इस पर। आंध्र प्रदेश से आपको तस्वीर दिखा रहा हूं, वहां बाढ़ आई हुई है कई इलाकों के अंदर, पिछले दो दिनों से वहां जोरदार बारिश भी हो रही है। अब मुख्यमंत्री चंद्रबाबू नायडू सड़क पर उतरे हुए हैं, कैसे लेकिन बुलडोजर पर सवार होकर, बुलडोजर पर सवार होकर बाढ़ का जायजा लिया जा रहा है। यह भी पहली बार देखा भाई,
उत्तर से दक्षिण, पूरब से पश्चिम, काम नेताओं की बुलडोजर ही आ रहा है।
बुलडोजर जो है।
गजब।
बाढ़ हो, सूखा हो, अपराध हो, आतंकवाद हो, सब पे बुलडोजर काम आ रहा है।
बहुआयामी, ये मल्टी डायमेंशनल जो है ये काम, ये हथियार
बहु आया।
नहीं, लेकिन इसमें एक।
भी है।